Hello students, welcome to the Polytechnic Classes. और आप सभी को the Polytechnic Classes YouTube channel पे फर्स्ट बार welcome करेंगे, क्योंकि इससे पहले तो आप ना यहाँ आए थे और ना ही यहाँ पे आपके लिए कुछ व्यवस्था था, लेकिन अब आपके लिए व्यवस्था हो चुका है और आपको अब यहीं रहना है, यहाँ से कहीं नहीं जाना है। तो आप सभी नए स्टूडेंट जो अभी-अभी 3rd सेमेस्टर में इन करने वाले हैं, सेकेंड सेमेस्टर में आप एग्जाम दिए हैं, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, अदर नहीं, अभी सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग वाले ध्यान देंगे, ठीक है। आ, क्योंकि हमारा institute the Polytechnic Classes special for electronics engineering के लिए है, तो इससे बेहतर मुझे नहीं लगता है कि और कहीं आपके लिए हो सकता है। बाकी आप स्वतंत्र हैं, आप कहीं भी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, जो नए स्टूडेंट है चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेंगे, और दूसरा काम यहाँ पे आपको कुछ नंबर शो का हो रहा है seven four seven nine four two one four three five, ये अभी का भी आपके मोबाइल में नंबर सेव हो जाना चाहिए। क्यों सर? क्यों? इसलिए क्योंकि आप यहाँ पढ़े नहीं पढ़े फर्क उससे नहीं पड़ता है, लेकिन the polytechnic classes का YouTube channel, the polytechnic classes का टेलीग्राम, the polytechnic classes का Whatsapp group आपके पास होना चाहिए। और तीसरा, आपका ये टेन डिजिट का नंबर आपके मोबाइल फोन में सेव होना चाहिए, क्योंकि ये वो चीजें हैं जो आपके अभी से लेकर के सिक्स सेमेस्टर तक काम आने वाला है। सिक्स सेमेस्टर तक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग आपको यहाँ पे आना होगा। अगर इस सेमेस्टर में नहीं आते हैं तो अगले सेमेस्टर, अगले सेमेस्टर, सिक्स सेमेस्टर तक कभी न कभी ये विजिट करना होगा, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स का है और ये आपका इंस्टीट्यूट है, ये मेरा नहीं है, ये आपका है, ठीक है। आप यहाँ पे डिसाइड करेंगे, जैसे कि अभी स्कॉलरशिप टेस्ट आप देख रहे होंगे, स्टूडेंट के हिसाब से स्कॉलरशिप टेस्ट यहाँ पे कराया जा रहा है। उन लोग बोले सर मेरा प्रैक्टिकल है, हम चाहते तो उसी दिन टेस्ट ले लेते, यानी बारह तारीख को ले लेते, स्टूडेंट कम ज्वाइन होते, सब प्रैक्टिकल दे, दे रहे होते, कुछ लोग, अ, ट्रैवलिंग में होते, रिजल्ट कम आता, टॉपर कम आते, फ्री ऑफ कॉस्ट हम कम को पढ़ाते। लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। हमने किया कि जिस दिन स्टूडेंट फ्री रहेंगे उसी दिन टेस्ट होगा, यानी संडे को टेस्ट होगा आपका। और कोर्स आपका लॉन्च हो चुका है। स्टूडेंट का डिमांड था सर कोर्स कम से कम अपडेट कर दिया जाए, तो कोर्स अपडेट हो चुका है। अभी ऑफर भी हम बताने वाले हैं, तो आज हम लोग दो तीन कामों को करेंगे। पहला ये कि फैकल्टी कितने हैं यहाँ पे, कौन कौन से फैकल्टी कौन कौन से सब्जेक्ट को डील करेंगे, कौन सा सब्जेक्ट के लिए कौन सा बुक बेहतरीन होगा, इन सारी बातों को मैं आज बताने वाला हूँ। तो आइए हम लोग इंट्रोडक्शन देखते हैं। सबसे पहले आपको किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम है तो ये नंबर पे कांटेक्ट करेंगे। बाकी यूट्यूब, आपका टेलीग्राम, फेसबुक, अगर इन सब पे सोशल मीडिया पे हैं तो वहां भी मुझे फॉलो कर लेंगे, ठीक है। टे, तो टेलीग्राम मस्ट है और यूट्यूब मस्ट है, ठीक है। मैं सारा कुछ बताने से पहले मैं इस चीज को मैं क्लियर कर दूं आप सभी को कि यहाँ पे कैसे पढ़ाया जाता है, यहाँ पे क्या फैसिलिटीज स्टूडेंट को दिया जाता है। उसके बाद आपको डिसाइड करना होगा मुझे पढ़ाई कहाँ करना है। और बात रही ब्रांच पेपर का, तो ब्रांच पेपर आप जो सपना देखे थे ना एक साल पहले एडमिशन लिए थे किस ब्रांच में, तो इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में, कि सर यहाँ पे कैसा कुछ होता है, क्या इलेक्ट्रॉनिक्स कैसा हमें फील होगा, ये ब्रांच लिए हैं हमें अपने आप पे कैसे प्राउड होगा कि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स लेकर के भी मैं बहुत कुछ कर सकता हूं जो और कोई नहीं कर सकता है। इसके लिए the polytechnic classes आपका इंपॉर्टेंट है। अपने सीनियर से गाइडेंस लेंगे, जैसा सीनियर कहेंगे वैसा आपको करना है। क्लियर है? तो आइए हम लोग कुछ बातों को यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे आपको दिया क्या जाता है। पहला, pre recorded and live lectures. इससे पहले लाइव लेक्चर्स यहाँ पे नहीं दिया जाता था, प्री रिकॉर्डेड सारे जितने भी लेक्चर आते थे वो प्री रिकॉर्डेड रहते थे, ठीक है ना। इस बार से आप सभी के लिए फुल्ली लाइव क्लासेस होगा, 3rd Semester का फुल्ली लाइव क्लास, पूरा का पूरा लाइव क्लासेस होगा। तो जो लाइव क्लासेस कोर्स लेना चाहते हैं लाइव क्लासेस ले लेंगे, ठीक है। जो रिकॉर्डेड कोर्स लेना चाहते हैं रिकॉर्डेड ले लेंगे। दोनों कोर्स अवेलेबल एप्लीकेशन पे करा दिया गया है, ठीक है। उसके बाद lecture wise notes and PDF, यहाँ पे नोट्स और पीडीएफ आपको लेक्चर वाइज मिलेंगे। और ध्यान रहे कि ये नोट्स जो मिलेंगे आपको ऐप पर मिलेंगे। क्यों मैं ऐप पे दूंगा? पीडीएफ प्रिंट करने के लिए नहीं दूंगा, व्हाट्सएप पे प्रिंट करने के लिए नहीं दिया जाएगा यहाँ से कि सर व्हाट्सएप पे नोट्स भेज दीजिए प्रिंट करवा ले, ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसके पीछे का रीजन है क्योंकि जो 3rd Semester में आप जो पढ़ाई करेंगे इसका रिलेशन जो है आने वाला 4th Semester हो, आने वाला 5th Semester हो, आपके आने वाला 6th Semester हो, हर जगह इस नोट्स का काम आना है। तो अगर आप आज प्रिंट करवा लेंगे और 6th Semester जब मेकाट्रॉनिक्स सब्जेक्ट पढ़ेंगे वहां पे पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ना है, मेजरमेंट, एडीसी सारा पढ़ना है, डिजिटल वगैरह। अब बताओ वहां पे ये नोट्स जो प्रिंट कराया हुआ रहेगा क्या काम आएगा?
कम आएगा दो साल बाद? नहीं। जेई क्लासेस, आप जेई की तैयारी करेंगे, वहां पे ये रीढ़ की हड्डी 3rd Semester बन करके निकलेगा। यही से क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या आप जेई के लिए फिर से नोट्स बनाएंगे वहां पे? तो ये सब काम करने से अच्छा है कि आज का आज आप लोग को नोट्स बनाना स्टार्ट कर देना होगा। जो कोर्स आज परचेज करेंगे आज से ही अपना नोट्स बनाना स्टार्ट। और नोट्स कैसे बनाएंगे इसका भी मैं बात करूंगा, लेकिन अभी नहीं। जैसे जैसे लेक्चर्स आपको कंटिन्यू होते जाएंगे वहां पे मैं इन सारी चीजों को मैं बताऊंगा। बस ये बता रहा हूं कि नोट्स और पीडीएफ लेक्चर वाइज मिलेंगे, लेकिन आपको एप्लीकेशन मिलेंगे, यहां से देख करके अपने नोट्स कॉपी में इसको नोट करना होगा। क्लियर है? लाइव डाउट क्लास मिलेगा, ठीक है, लाइव डाउट क्लास होगा, यूनिट वाइज टेस्ट हो जाएगा आपका, एमसीक्यू ऑनलाइन टेस्ट हो जाएगा, वीवीआई एमसीक्यू और वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, exam time live revision classes मिल जाएगा, जैसे आप लोग करते हुए आए हैं, अभी कहीं ना कहीं पढ़े होंगे फर्स्ट सेकंड में, वहां पे भी मिला होगा, यहाँ पे भी आपको मिलेगा। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट है कि गेसिंग क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा, ताकि पूरा Syllabus पढ़ने से लास्ट में पूरा Syllabus पढ़ना लास्ट में एक इजी हो जाएगा कि गेसिंग क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, जहां पे 90% चांसेस है कि मैक्सिमम जो क्वेश्चंस आता है इसी से आता है, तो ये एक एडवांटेज के रूप में होगा। और एक और एडवांटेज है जो कि कहीं नहीं देखने को मिलता है, लगभग कहीं नहीं, कि separate boys and separate girls Whatsapp group, जहां पे आप आसानी से डाउट को पूछ सकते हैं, जहां आसानी से टीचर से आप डायरेक्ट बात कर सकते हैं अगर किसी भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम हो रहा है तो। तो ये कहीं नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको दिया जाता है, बॉयज के लिए अलग, गर्ल्स के लिए अलग, जहां अपना पूरा डाउट पूछ सकते हैं, जितना चाहे जितना मन करे पूछ सकते हैं। उसके बाद स्टूडेंट के साथ फैकल्टी मीटिंग और, और यहाँ पे स्टूडेंट और फैकल्टीज के बीच मीटिंग होगा, मंथली स्टूडेंट ऑनलाइन मीटिंग होगा, क्योंकि आप और हम कैसे कनेक्टेड है, ऑनलाइन है, तो मीटिंग आपको ऑनलाइन होगा। इस मीटिंग में क्या होता है, तो आपको बताया जाता है कि आप, अ, कैसे आपको नोट्स बनाना है, किसी स्टूडेंट में ऐसा है कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो वहां पे आप शेयर कर सकते हैं फैकल्टीज के बीच में कि सर मुझे इस सब्जेक्ट में ये प्रॉब्लम आ रहा है। कोई स्टूडेंट है काफी आगे चल रहे हैं, कोई पीछे चल रहे हैं, कंपटिटिव माहौल मिलता है कि नहीं वो स्टूडेंट अगर हमसे आगे चल रहा है, वो दो यूनिट कंप्लीट कर लिया, हम एक ही यूनिट नहीं कंप्लीट किए, तो ये चीजें पता चलता है कि यहाँ पे जो स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं वो कैसे पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, कितना पढ़ाई कर रहे हैं, कितना मेहनत कर रहे हैं, उसके उसी को देख करके आपको भी क्या करना है, पढ़ाई करना है। और ये सब चीजें अदर इंस्टीट्यूट में मुझे नहीं लगता है कि मिलता है, ये फैसिलिटीज नहीं होता है वहां पे, ठीक है। उसके बाद मोटिवेशनल सेशन आपको मिलेंगे, यहाँ पे बहुत सारे, अ, चीजें आपको बताया जाएगा जिससे आपको मोटिवेट हो पाए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए स्पेशल, ठीक है, बेस्ट गाइडलाइंस होगा। और रिस्पॉन्स की बात करें तो बहुत जल्दी किसी भी चीज का चाहे डाउट हो, प्रॉब्लम हो, या फिर किसी और तरह के एप्लीकेशन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, कोई का, आ, बहुत प्रॉब्लम होता है, तो वो चीजें के लिए अगर बात किया जाए तो रिस्पॉन्स जो है आपका क्विक रिस्पॉन्स आपके लिए यहाँ पे दिया जाएगा।
ठीक है, तो ये सब बेसिक चीजें, मैं और कुछ नहीं बात करने से पहले मैं ये बात किया कि मैं यहाँ क्या करता हूँ, कैसे स्टूडेंट को पढ़ाया जाता है, क्या-क्या फैसिलिटीज दिया जाता है, इन सारे चीजों को मैं यहाँ पे बता दिया। अब आइए हम टीपीसी के आ, जो मेन चीजें होता है जिसके बारे में जानना थोड़ा जरूरत होता है कि अगर सर कुछ सब्जेक्ट से छोड़ करके बाकी और चीजें से प्रॉब्लम हो, जैसे कोई आ, अगर पुअर फैमिली से आते हैं, किन्हीं का पेरेंट्स नहीं है, उन केसेस में उन लोग के पास थोड़ी सी पैसा का प्रॉब्लम होता है, तो आप किससे बात करेंगे? तो स्वाभाविक से बात है जो इंस्टीट्यूट का डायरेक्टर होते हैं, ठीक है, तो उनसे आप डायरेक्टली बातें कर सकते हैं। तो उनके लिए बता दूं कि यही नंबर है सबके लिए, सब प्रॉब्लम का एक ही सोल्यूशन ये नंबर दे करके आपको जाने वाला है और ये नंबर आप सभी के पास होना चाहिए। तो सब्जेक्ट को छोड़ करके किसी और तरह के प्रॉब्लम अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो टीचर से शेयर नहीं करेंगे और आपको जो शेयर करना है वो इस नंबर पे शेयर करना ताकि डायरेक्टली हमसे आपका बात हो सके, कोई भी प्रॉब्लम हो तो हम बात कर सके, उसको सोल्यूशन हम चाहेंगे जल्दी से जल्दी करने का, इसलिए नंबर आपके पास होना जरूरी है। ठीक है, चलिए और थोड़ा मैं बात करूं कि फैकल्टीज का, कि यहाँ पे कौन-कौन से फैकल्टीज पढ़ाने वाले हैं, मैं उनका भी थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा देता हूं। ऐसे उनका भी बहुत जल्द सेशन आपको यूट्यूब पे, ऐप पे, दोनों जगह डेमो के रूप में लाइव डेमो कराया जाएगा। वहां पे आप सभी मिल सकते हैं, उनसे बातें कर सकते हैं, उनके से जितना चाहे उतना पूछ सकते हैं। कहा जाता है कि अगर आपको नींबू दे दिया जाए, अगर आपको नींबू दे दिया जाए तो आप पे डिपेंड करता है कि उसमें से कितना नींबू को निचोड़ करके आप रस निकालेंगे। तो आपके साथ यहाँ पे जो टीपीसी के जितने भी फैकल्टीज हैं, एक तरह से नींबू है, हम आपके ऊपर समर्पित कर चुके हैं कि आप कैसे यूज करेंगे और कितना यूज करेंगे, हमें कितना डाउट पूछेंगे, जितना डाउट पूछेंगे उतना आपको क्लियर होगा। तो अब आपको सोचना है कि मैं कितना पूछ सकता हूं, कितना पढ़ सकता हूं, क्योंकि नींबू आपके पास है, उसको जितना निचोड़ेंगे उतना रस निकलेगा। तो अब आपके जो कैसा भी टफ से टफ क्वेश्चंस, आसान से आसान क्वेश्चन, जो समझ में नहीं आया वो क्वेश्चन आप डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं। और मेरे पास जितना भी कॉन्सेप्ट होगा मैं सब यूटिलाइज करूंगा आपके ऊपर, कहीं ना कहीं कभी ना कभी समझ तो आएगा। दस एग्जाम्पल देकर के आपको समझाएंगे तो तो समझ में आएगा, ये हो नहीं सकता है कि नहीं समझा पाएंगे। इसलिए आप यकीन मानेंगे, अभी टीचर का जो टीचिंग एक्सपीरियंस देखेंगे उससे आपको बहुत सारी चीजों को देखने को मिलेगा। सबसे अहम हिस्सा की अगर बात करें कि the polytechnic classes के बारे में, तो आपके सामने आएंगे अभिषेक सर। और ये अभिषेक सर, ये चेहरा को पहचान लीजिए, ये वही है जो पूरे बिहार में आज इलेक्ट्रॉनिक्स को एक अलग से आ, जान दे, देकर आए हैं। क्योंकि जब ये नहीं थे तब इलेक्ट्रॉनिक्स को पढ़ाने वाला और इलेक्ट्रॉनिक्स को बताने वाला सब इग्नोर करते थे कि नहीं यार इलेक्ट्रॉनिक्स है, छोड़ो, क्या पढ़ना है, नोट्स पीडीएफ दे करके चलो किसी तरह से अपना डिप्लोमा गुजार लो, सर गवर्नमेंट जॉब तो है नहीं कि करोगे। लेकिन अब टाइम बदल चुका है, अब वो वक्त नहीं है जो वक्त हम लोग देखे थे, क्योंकि ये हमारे भी गुरु रह चुके हैं, इनसे हम भी पढ़े हैं, ठीक है ना। तो ये चीजें अब आपको नहीं सोचना है कि इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए क्या करना है, उसके लिए the polytechnic classes Abhishek sir आपके साथ रहेंगे, ठीक है। ये कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाएंगे वो भी मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले इनका नाम अभिषेक सर इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपर्ट के नाम से जाने जाते हैं। क्यों सर आखिर इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपर्ट क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में इन्होंने मास्टर कर रखा है। अब मास्टर करने का मतलब ही होता है, सोच सकते हैं कि मास्टर का मतलब क्या होता है, यानी जिस ब्रांच को आप पढ़ने जा रहे हैं उनका ये मास्टर डिग्री ले चुके हैं। यानी कहे तो आप जो कर रहे हैं यानी डिप्लोमा, ये डिप्लोमा भी इलेक्ट्रॉनिक्स से किए हैं। बीटेक की मैं बात करूं तो बीटेक भी इलेक्ट्रॉनिक्स से किए है, और अभी एमएससी मास्टर ऑफ साइंस, और मास्टर ऑफ साइंस के अंदर में जो इनका सब्जेक्ट है वो है इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी मास्टर ऑफ साइंस इलेक्ट्रॉनिक्स से ये कर रहे हैं। सोच सकते हो, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि ये इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपर्ट है। क्या है? इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपर्ट है। तो आप जिनको एजुकेशनल बैकग्राउंड देखना है वो देख सकते हैं, ओपन दिखाते हैं हम लोग, ऐसा नहीं है कि मैं कुछ छिपा रहा हूं। जब ये पढ़ाएंगे तो आपको नजर आएगा इनका और आपके बीच में क्या वो रिलेशन है, कितने दिनों से ये पढ़ा रहे हैं, सेवन ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस। और जब से इन्होंने पढ़ाना स्टार्ट किया है, एक ही पेपर का तो पढ़ाया है, वो पेपर है आपका कम्युनिकेशन। और ये कम्युनिकेशन पेपर एक ऐसा सब्जेक्ट है जो अभी से लेकर के 3rd सेमेस्टर से सिक्स सेमेस्टर तक हर एक सेमेस्टर में एक न एक कम्युनिकेशन आपको देखने को मिलेगा, एक कम्युनिकेशन सब्जेक्ट मिलेगा। जैसा कि इस बार मिला प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन, और प्यार से लोग इसको PEC बोलते हैं शॉर्ट में। आपको भी PEC के नाम से ही जानना होगा, ठीक है। ये सब्जेक्ट को लगभग बहुत बार पढ़ा चुके हैं, लेकिन ऑफिशियली मैं बात करूं तो सेवन टाइम ये सब्जेक्ट को पढ़ा चुके हैं, ठीक है। और ये मोटिवेशनल गुरु के नाम से जाने जाते हैं, यानी मोटिवेशंस की अगर कमी अगर आपके अंदर आएगा तो इनसे आप आसानी से मिल सकते हैं, इनसे बातें कर सकते हैं, आपके अंदर वो जोश और जुनून आ जाएगा कि इलेक्ट्रॉनिक्स में ही कुछ कर गुजरने के सपना है और वो कर जाइएगा। सिर्फ मोटिवेशनल के बातों पे, सिर्फ मोटिवेशनल, अ, कहानी पे बहुत सारे कहानी आपको सुनाएंगे क्लासेस के दौरान, लाइव क्लासेस के दौरान, रिकॉर्डेड क्लासेस के दौरान आपको मजा आएगा। सच में इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ने में जो लगेगा कि नहीं जी रहे हैं हम इलेक्ट्रॉनिक्स को, ठीक है ना। दूसरा जो सब्जेक्ट है वो दूसरा मेन सब्जेक्ट आपका है EDC, यानी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट। और इस सब्जेक्ट को मैं खुद आपको पढ़ाने वाला हूं, मैं खुद इस सब्जेक्ट को लेने वाला हूं। ये सब्जेक्ट इतना इंपॉर्टेंट है कि आप सोच नहीं सकते हो।
जिस ब्रांच के बारे में आप पढ़ने जा रहे हैं उसका बैकबोन है ये, बैकबोन जिसको बोला जाता है। ये सब्जेक्ट अगर ना समझ में आए तो फिर इलेक्ट्रॉनिक्स कहलाने लायक आप नहीं रहेंगे। और इसको समझाने में मैं अपना जी जान लगा दूंगा आपके लिए, एक एक चीज को समझाऊंगा कैसे करंट फ्लो होता है, करंट फ्लो होने के लिए क्या चीज की आवश्यकता होता है। एक सब्जेक्ट आपने पढ़ करके अभी आया होगा फर्स्ट सेमेस्टर में, fundamental of electrical and electronics. वो फंडामेंटल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स का तीन यूनिट, उन सारे का बेसिक आप वहां पे पढ़े थे, यहाँ पे डिटेल एनालिसिस आपको पढ़ना है, जिसमें आप एक बेसिक पढ़े थे जिसमें फिर ट्रांजिस्टर, डायोड, सेमीकंडक्टर वगैरह पढ़े थे, एक आप, अ, ऑपरेशनल एम्पलीफायर पढ़ करके आए थे, एक आप डिजिटल पढ़ करके आए थे। ये तीन यूनिट आपने पढ़ा था fundamental of electrical and electronics में। आप आकर के ये तीन यूनिट तीन सब्जेक्ट में कन्वर्ट होगा आपका, यानी Digital Electronics अलग सब्जेक्ट, एल आई सी जो 4th सेमेस्टर में पढ़ना है जिसमें ओपैम्प पूरा पढ़ना है वो अलग सब्जेक्ट, और एक आपका इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट आपका अलग सब्जेक्ट। यानी तीन यूनिट आगे चल करके ब्रांच में तीन सब्जेक्ट, इसीलिए आपको वहां पे पढ़ाया गया था फंडामेंटल यानी बेसिक। अब उसका यूटिलाइज यहाँ पे देखने को मिलेगा, लेकिन मैं इसका यूज नहीं करूंगा, मैं यहाँ जीरो लेवल से आपको पढ़ाऊंगा, एक इलेक्ट्रॉन से स्टार्ट करूंगा, उसके बाद आपको डिवाइस तक और डिवाइस के बाद सर्किट में इंप्लीमेंट करके बताएंगे कैसे कनेक्शंस करते हैं, कैसे हम किसी भी डिवाइस को चलाने के लिए प्रॉपर बायसिंग करते हैं। इन सारे चीजों को आपको इस सब्जेक्ट में पढ़ाया जाएगा। मैं इस सब्जेक्ट को क्यों ले रहा हूं, रीजन है कि मैं भी डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक्स से किया हूं, बीटेक भी इलेक्ट्रॉनिक्स से किया हूं और फिलहाल एमटेक भी मैं इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रहा हूं। ये यहाँ पे तीनों इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में है, इसलिए मुझे भी स्टूडेंट के द्वारा टैग मिला है सर इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपर्ट। एक और है इलेक्ट्रॉनिक्स बूस्टर के नाम से लोग जानते हैं हमें। सोच सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में इतना बड़ा डिग्री आप भी अचीव कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते हैं, आप भी अचीव कर सकते हैं। ठीक है, अभी फिलहाल आपको यहाँ पे हैं, आप डिप्लोमा कर रहे हैं, अच्छे से यहाँ पढ़ाई करना होगा। जितने अच्छे से यहाँ पढ़ाई करेंगे उतना आसान आपको यहाँ पे होगा, उतना ही आसान आपको यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, तो आप सोच सकते हैं कि अभी आपका सेमेस्टर थर्ड है और 3rd सेमेस्टर जितने अच्छे से आप पढ़ेंगे उतना आसान आपका 4th सेमेस्टर हो जाएगा, फोर्थ अच्छे से पढ़ेंगे तो फिफ्थ आसान हो जाएगा, और ये जब तीनों अच्छे से पढ़ेंगे तो सिक्स सेमेस्टर आपका काफी आसान हो जाएगा। तो सब का सब एक चैन से जुड़ा हुआ है, एक अच्छा करेंगे दूसरा अच्छा होगा, दूसरा अच्छा करेंगे फिर तीसरा अच्छा होगा, तीसरा अच्छा करेंगे चौथा अच्छा होगा। इस तरीके से पूरा का पूरा जिंदगी भी ढला हुआ है। जितना आसान आज है उतना आगे चल करके टफ हो जाएगा। आज जितना टफ आप काम कर लेंगे आगे चल करके आसान हो जाएगा। तो आपको जो सोचना है कि प्रेजेंट टाइम जितना बेहतरीन करें, जितना मेहनत करना है प्रेजेंट टाइम में करें, और आगे चल करके ये आपको काफी काम आएगा। ठीक है, टीचिंग ईयर लगभग फाइव ईयर से, और इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट ये लगभग बहुत बार हमने पढ़ा चुका है, इलेक्ट्रिकल के अंदर, जेई के अंदर, और आपको Electronics के अंदर तो मैं हूं ही। तो ये सिक्स टाइम यानी छठा बार इस सब्जेक्ट को लगभग हम लेने वाले हैं। सोच सकते हैं ये ऐसे ऑफिशियल ऐसे बताया गया, इसे बहुत ज्यादा बार मैं इसको पढ़ा चुका हूं। ठीक है, तीसरा जो आपका सब्जेक्ट है वो है ईसीएन, यानी इसका नाम है इलेक्ट्रिक सर्किट एंड नेटवर्क। ये भी सब्जेक्ट मैं खुद लेने वाला हूं आपको। ये कैसा सब्जेक्ट है? प्योर मैथमेटिकल सब्जेक्ट है, प्योर कॉन्सेप्ट बेसिस सब्जेक्ट है। ये जब सब्जेक्ट को आप पढ़ेंगे ना, ये दिमाग है ना, दिमाग का सारा वायर ओपन हो जाएगा, सारा तार खुल जाएगा आपको इस दिमाग का। अरे ये ऐसे हो रहा है, ऐसे हो गया सर, कैसे? इस सब्जेक्ट काफी इंटरेस्टिंग है। सबसे ज्यादा अगर मार्क्स गेन कर सकते हैं तो इस सब्जेक्ट में 70 out of 70, pure numerical paper, pure numerical paper है ये, प्योर का प्योर न्यूमेरिकल पेपर। आप 70 में 70 इस पेपर में ला सकते हैं, 65 तो आसानी से ला सकते हैं, क्योंकि प्योर को प्योर न्यूमेरिकल पेपर है ये, सारा न्यूमेरिकल ही क्वेश्चंस आएगा। प्योर मैथमेटिक्स आप पढ़ेंगे, जो लोग इंटीग्रेशन पढ़ करके आए हैं, डिफरेंशिएशन पढ़ करके आए हैं, वो सब का सब यूज होने वाला है यहाँ पे। और नए नए तरीके के फोरियर सीरीज, लैप्लास ट्रांसफॉर्म देखने को मिलेगा। जो आप लोग बेसिक वहां पे पढ़े थे, आ, सिग्नल वगैरह, पीरियोडिक सिग्नल वगैरह पढ़े थे, five fundamental of electrical and electronics के अंदर में, वो सब का सब इसमें आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सब्जेक्ट काफी इंटरेस्टिंग, काफी रोचक होने वाला है। ठीक है ना, ये भी इस सब्जेक्ट को मैं लगभग छठा बार पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, ये दो सब्जेक्ट अब मैं आपको लेने वाला हूँ थर्ड में। ठीक है, एक सब्जेक्ट अभिषेक सर और एक सब्जेक्ट आपको ये डिजिटल के दुनिया में लेकर के चलेंगे, मतलब जीरो एंड वन के फॉर्म में आपको जिंदगी को बदल करके रख देंगे। यानी सर कुछ भी ये बात करेंगे तो कहेंगे जीरो वन जीरो वन, बस और कुछ नहीं, पूरा जीरो एंड वन पे ये कहानी खत्म कर देंगे आपको। अगर आप ऐसे दो लिखते हैं तो ये दो नहीं लिखेंगे, ये वन जीरो लिखेंगे। ठीक है ना, ये ऐसे लिखेंगे। आप अगर टेन लिखते हैं ऐसे, टेन आप ऐसे लिखते हैं, इसको ये कन्वर्ट करके लिखेंगे वन जीरो वन जीरो। अगर आप नाइन लिखते हैं तो नाइन को ये क्या करेंगे, कन्वर्ट करके लिखेंगे वन जीरो जीरो वन, ऐसा लिखेंगे। ये सिर्फ जीरो एंड वन में कुछ भी लिखेंगे, कोई भी सर्किट का ये आउटपुट इनपुट जो भी करेंगे सब जीरो एंड वन के फॉर्म में करेंगे, और ये पूरा सर्किट डिजाइनिंग भी करेंगे तो जीरो एंड वन के माध्यम से। समझ में आया? यानी ये डिजिटल के दुनिया जो अभी मोदी जी कहते हैं कि डिजिटल इंडिया, तो वही यहाँ पे डिजिटल की दुनिया में आपको बताएंगे कैसे ये काम करता है, एक कंप्यूटर कैसे काम करता है ये बताएंगे ये।
ठीक है, तो आपको बहुत सारा चीजें यहाँ पे देखने को मिलेगा, एक से एक लॉजिकली चीजें देखने को मिलेगा कि सर अभी तक आपने पढ़ा होगा वन प्लस वन टू होता है, लेकिन ये पढ़ावेंगे वन प्लस वन वन होता है। दिस इज द लॉजिकल. और समझेंगे यहाँ पे कि कैसे ये कैसे चीजें हो पाता है। सर वन प्लस वन तो अभी तक हम लोग तो दो पढ़ करके आए थे, आप वन प्लस वन वन कैसे पढ़ाएंगे? हाँ, कोई कहेंगे ये गलत नहीं है, ये गलत नहीं है, ये डिजिटल दुनिया है, यहाँ पे आपको ये चीजें समझना होगा। तो ये आपको पूरा चीजें को बताने वाले हैं। ये भी इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपर्ट हैं, कैसे? क्योंकि ये डिप्लोमा जो कर रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में, बीटेक कर रखे हैं ये भी इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में, यानी डिप्लोमा प्लस बीटेक दोनों का दोनों इनका इलेक्ट्रॉनिक्स है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स अगर डिप्लोमा भी है बीटेक भी है तो आप समझ ही सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स एक्सपर्ट तो हो गए ही ना। और आपको बता दें कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड बहुत सारे चीजों को ये बताएंगे क्लास के दौरान भी, गवर्नमेंट जॉब कहाँ कैसे कैसे तैयारी करना, ये भी चीजें ये आपको बताएंगे, ठीक है ना। क्योंकि फिलहाल फुल्ली फोकस इनका गवर्नमेंट जॉब पे है, गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन अभी ये बहुत अच्छे ढंग से कर रहे हैं। ये जो सिलेक्टेड नहीं हुआ है अभी तक, लेकिन एग्जाम बहुत सारे क्वालिफाई कर चुके हैं, जैसा कि बार्क बहुत बड़ा एग्जाम होता है, वहां पे इन्होंने क्वालिफाई कर रखा है। तो बहुत सारी चीजें बताएंगे, आईबीजीओ बहुत है, लेकिन फिलहाल आपको ये चीजें समझना होगा, कैसे करना होगा ये चीजें आपको ये बताएंगे, ठीक है। क्योंकि नंबर ऑफ सीटें इलेक्ट्रॉनिक्स का कम आते हैं, तो सिलेक्टेड होना थोड़ा टाइम लगता है, टाइम देना पड़ता है, लेकिन आप क्वालिफाई आसानी से कर सकते हैं। तो क्वालिफाई अगर आप कर गए, धीरे धीरे आप एक ना एक दिन सिलेक्टेड भी हो जाएंगे। तो इन सारी कहानी को भी ये बताएंगे आपको, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छा से डील करेंगे, लगभग चार ईयर से ये पढ़ा रहे हैं यहाँ पे। और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक जो सब्जेक्ट है, जब से ये स्टार्ट हुए हैं तब से इसी सब्जेक्ट को पढ़ाते हुए आ रहे हैं, तो आपको भी इस चीज को बहुत बेनिफिट मिलेगा इनके बारे से, इनके बारे में जान करके मिला होगा या इनसे आप पढ़ेंगे तो। एक और सब्जेक्ट है कि सर जब इतना हम लोग करंट कंडक्शन करवाएंगे या वोल्टेज वगैरह रेसिस्टेंस वगैरह आपने अभी तक तो कुछ ना कुछ पढ़ करके आया ही है, तो सर इसका मेजर कैसे करेंगे कि सर इस घर में कितने करंट फ्लो हो रहा है, मेजर करने के लिए कौन सा डिवाइसेस को लगाएंगे, क्या वोल्टेज सप्लाई यहाँ पे हो रहा है, इन सारे चीजों को पढ़ने के लिए आपको मिलना होगा हमारे सेकंड सबसे अनुभवी शिक्षक the polytechnic classes का अनुराग सर से। ये आपको पढ़ाएंगे, ये आपको पढ़ाएंगे क्या, इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट, यानी पूरा सब्जेक्ट का नाम है इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन, और प्यार से इस सब्जेक्ट को बोलते हैं ईएमआई।
ये जब से मेजरमेंट स्टार्ट हुआ है तब से मेजरमेंट यही सर पढ़ा रहे हैं। ये भी डिप्लोमा जो कर रखे हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर में ये पढ़ रहे हैं। और अभी क्योंकि बहुत सारे कैलकुलेशन का पार्ट है तो फिलहाल ये बीएससी और आपको पीजी दोनों कर रहे हैं। पीजी मतलब पोस्ट पोस्ट ग्रेजुएट होता है, आप सभी को पता होगा, या फिर इसी को आप लोग एमएससी बोलते हैं। तो एमएससी ये मैथमेटिक्स के अंदर में कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये छह ईयर से यहाँ पे पढ़ा रहा है, इसे टीचिंग एक्सपीरियंस काफी ज्यादा है, ठीक है। और ये सब्जेक्ट को डील करेंगे। तो ओवरऑल आपका कितना सब्जेक्ट हुआ बाबू? पांच सब्जेक्ट। पांच सब्जेक्ट यहाँ पे टोटल पढ़ाए जाएंगे। कितने? पांच। और टोटल पांच आपको पढ़ना है। ये पांच सब्जेक्ट जो है आपको बता दें, पहला principle of electronics communication Abhishek sir, electronics device and circuit यानी हम, Digital Electronics Anand Sir, और electronics measurement and instrumentation Anurag sir, electric circuit and network हम। तो दो सब्जेक्ट हम लेने वाले हैं, एक ये और एक ये, बाकी तीन सब्जेक्ट आपको तीन टीचर। आप यहाँ पे सोच रहे होंगे Abhishek sir, Anshu sir, Anurag sir, Anand sir सब है, ये है, तो आपको जो क्लास चलेगा फोर ए स्टार, पता है ना फोर ए स्टार क्या होता है, यानी आप सभी स्टार के साथ आपको क्लास करना है और आपको भी लास्ट में स्टार बन जाना है, यानी आप बन सकते हैं। ये यकीन से हम बोल सकते हैं कि अगर आप इन सारे सब्जेक्ट को यहाँ पे पढ़ते हैं, ये स्पेशल है, स्पेशल का कुछ खासियत ही अलग होता है, ठीक है ना। अब आते हैं सर थोड़ा सा बुक के बारे में भी आप बता दीजिए कि सर बुक कौन कौन से लेना है हम लोग को। तो आपको मैं बता दूं, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का महाभारत, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का रामायण, अगर आप डिप्लोमा लेवल तक बात करते हैं तो आपके पास इतना सारा बुक यहाँ पे शो हो रहा होगा स्क्रीन पे। इसका पीडीएफ भी आप लोग को मिल जाएगा Whatsapp Group में, Telegram group में, जो ज्वाइन नहीं करेंगे वो ज्वाइन कर लेंगे, लिंक दिया हुआ रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आपके पास एक बुक होना चाहिए। अगर मैं बोलूं कि सर इस पूरे डिप्लोमा लाइफ के में केवल एक बुक बताएं जो कि बहुत चीजों को काम आएगा, सिर्फ एक बुक है, उसका नाम है, इधर लिखा हुआ है, प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। ये बुक हर किसी स्टूडेंट के पास होना चाहिए। ऐसे तो स्पेशल ये, अ, EDC के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट के लिए है, लेकिन मैं बता दूं कि यहाँ पे इस बुक में ईसीएन का भी बेसिक मिल जाएगा, इसका भी बेसिक मिल जाएगा, Digital Electronics का भी बेसिक मिल जाएगा और ईएमआई का भी बेसिक मिल जाएगा। अगर आप एक बुक ले लेते हैं तो इन चारों सब्जेक्ट के साथ साथ EDC, यानी मैं बात करूं तो ये पांच का पांचों सब्जेक्ट कवर हो सकता है बेसिक, सिर्फ बेसिक। नहीं तो स्पेशल बुक अगर लेना है तो EDC के लिए तो यह स्पेशल बुक है। अगर, अगर स्पेशल लेना है नेटवर्क के लिए, ईसीएन के लिए, तो अरे मोबाइल ले आओ ना इधर। तो अगर ईसीएन के लिए अगर लेना है तो आप सर्किट थ्योरी ले सकते हैं, ये चक्रवर्ती राइटर है, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन का बुक लेना चाहते हैं तो संजय शर्मा का बुक ले सकते हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम है, ठीक है, कास्टन पब्लिकेशंस है और ये धनपत राय। उसके बाद अगर Digital Electronics का बुक लेना चाहते हैं तो ये आनंद का ले सकते हैं, ये Anand Sir का बुक नहीं है, लेकिन ऐसा है कि Anand Sir भी मेरे यहाँ Digital Electronics पढ़ा रहे हैं और बुक भी ये आनंद का है, ठीक है। तो ये ले सकते हैं फंडामेंटल ऑफ Digital Circuit और इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट के लिए जो बुक ले सकते हैं ए के साहनी का इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स मेजरमेंट का ले सकते हैं, ठीक, क्लियर है। तो ये चीजें आपको स्पेशल स्पेशल बुकें हैं और ये आपके कॉलेज के लाइब्रेरी में ये मेजरमेंट वाला बुक भी मिल जाएगा, ये आनंद का भी मिल सकता है, कम्युनिकेशन का, ये चक्रवर्ती का। ये हमें लगता है कि सब बुक आपको लाइब्रेरी के अंदर में मिल जाएगा। तो जो ना मिलेगा वो लेना चाहते हैं तो ले लेंगे, नहीं लेना चाहते हैं तो पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। मैं पीडीएफ कुछ वीडियो कुछ बुक का प्रोवाइड करवा दूंगा, तो उससे भी हो सकता है सब बुक का जरूरत आपको नहीं पड़ने वाला, इतना हम पढ़ा देंगे कि बुक की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा कोर्स के बारे में और जान लें। यहाँ पे दो तरह का कोर्स आपको दिया जा रहा है, एक आपका रिकॉर्डेड क्लास जो पहले से रिकॉर्डेड रहेगा। कोर्स लॉन्चिंग में ये सारे चीजों को मैं पूरा बात करूंगा कि क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, इन सारे बातों को लेकर के, ठीक है। तो रिकॉर्डेड कोर्स अगर आप लेते हैं तो वन वन नाइन नाइन में आपको अभी मिल जाएगा अप टू ट्वेंटी जुलाई। फिर इसके बाद इसका प्राइस को इंक्रीज होकर करके वन ट्रिपल नाइन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अभी ऑफर में है, ऑफर फी है वन डबल नाइन। ये सिर्फ रिकॉर्डेड है, यहाँ पे पूरा रिकॉर्डेड पीडीएफ आपको मिल जाएगा, कंप्लीट पीडीएफ क्या यहाँ पे आपको मिल जाएगा, कंप्लीट पीडीएफ, ठीक है। आपको पीवाईक्यू का जो भी रिकॉर्डेड जितना भी कोर्सेस होगा सब यहाँ पे आपको मिल जाएगा। लाइव लेक्चर इसमें नहीं मिलेंगे, इसमें क्या बाबू लाइव लेक्चर्स आपका नहीं दिया जाएगा, बाकी सब कुछ आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा। किसी भी तरह से कोई परेशानी है तो seven four seven nine four two one four three five पे आप कॉल कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा जो कोर्सेस है वो आपको मिलेगा लाइव प्लस रिकॉर्डेड कोर्सेस, यानी लाइव आपको पूरा लेक्चर कंप्लीट लाइव मिलेगा। यहाँ पे क्या मिलेगा, कंप्लीट लाइव मिलेगा प्लस रिकॉर्डेड आपको कंप्लीट मिलेगा। लाइव क्लासेस अलग से रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो दोनों यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। जिनको लाइव पढ़ना होगा लाइव पढ़ेंगे, रिकॉर्डेड पढ़ना होगा रिकॉर्डेड पढ़ेंगे। और इसका फी अभी आपको वन सेवन नाइन नाइन है, वन सेवन नाइन नाइन है। ये इंक्रीज होकर के चौबीस जुलाई के बाद टू फोर नाइन नाइन हो जाएगा। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि ऑफर में इस सब्जेक्ट को ले लेंगे, ठीक है ना, इस सब्जेक्ट को ऑफर में ले लेंगे, क्लियर है। तो मैं आप लोग से बात करूंगा अगले सेशन में। इस सेशन के लिए आपको सारा कुछ मैं बता दिया, जितने भी चीजें थे पूरा फैकल्टीज का इंट्रोडक्शंस सारा कुछ हम करवा दिए।
अब अगले सेशन आप लोग वेट करेंगे, ठीक है, उसमें आपको सब्जेक्ट वाइज आपको डेमो क्लासेस मिल जाएगा, वो यूट्यूब पे मिल जाएगा। अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करेंगे और अपने दोस्तों तक भेजेंगे ताकि वो स्टूडेंट भी स्पेशल Electronics Engg यहाँ पे पढ़ाई कर पाए। ठीक है, मिलते हैं अगले सेशन में। आज के लिए इतना ही। Thank you everyone.